नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
चलिए आइए इस वीडियो में हम एक आंकिक प्रश्न को हल करते हैं और यहाँ पर इस प्रश्न में दिया गया है कि पारे की आठ समान गोलीय बूंदें इस प्रकार आवेशित की जाती हैं कि उनमें से प्रत्येक पर पाँच वोल्ट का विभव आ जाए। अब इन बूंदों को मिलाकर एक बड़ी बूंद का निर्माण किया जाता है तो उसका विभव कितना होगा? तो यहाँ पर देखिए, हमारे पास पारे की आठ समान गोलीय बूंदें हैं। तो समान गोलीय बूंदें होंगी तो ये जितनी भी बूंदें होंगी इनकी त्रिज्या भी समान होगी। तो यहाँ पर इसकी त्रिज्या को हम स्मॉल are से व्यक्त कर देंगे, यानी प्रत्येक बूंद की त्रिज्या स्मॉल are हो जाएगी। अब यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि इन बूंदों पर समान विभव है, क्योंकि समान रूप से इन्हें आवेशित किया गया है तो इन पर समान विभव आ गया है। तो यहाँ पर विभव की वैल्यू को भी हम कैलकुलेट कर लेंगे। तो यहाँ पर प्रत्येक बूंद पर जो विभव होगा इसका मान हो जाएगा पांच वोल्ट। अब यहाँ पर देखिए, हर एक बूंद को मिला करके एक बड़ी सी बूंद का निर्माण किया गया है और ये जो बड़ी सी बूंद का निर्माण किया गया है यह भी एक गोलीय बूंद है। तो इसकी त्रिज्या को भी हम मान लेते हैं, तो मान लेते हैं इसकी जो त्रिज्या होगी यह कैपिटल आर हो जाएगी। अब यहाँ पर हमें कैलकुलेट क्या करना है, तो देखिए यहाँ पर हमें यही कैलकुलेट करना है कि ये जो बड़ी सी बूंद है इस पर कितना विभव होगा। अब प्रश्न ये उठता है कि विभव को हम कैलकुलेट कैसे करेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमारे पास एक फार्मूला होता है Q is equal to C into V, और इसी फार्मूले से हम V की वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे, जहां Q क्या है, Q यहाँ पर आवेश है, C धारिता है और V विभव है। अब यहाँ पर देखिए ना तो हमें C की वैल्यू पता है और ना ही हमें Q की वैल्यू पता है। तो सबसे पहले हम C की वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे। अब C का मान हम कैलकुलेट कैसे करेंगे, तो देखिए यहाँ पर गोलीय बूंदें दी गई हैं, तो यहाँ पर हम इन सभी का आयतन ज्ञात करेंगे। अब यहाँ पर देखिए आयतन हम कैसे ज्ञात करेंगे, तो जो बड़ी बूंद दी गई है इसका जो आयतन का मान होगा इसका मान आठ समान छोटी गोलीय बूंदों के आयतन के बराबर होगा। एक बार फिर से आप सुन लीजिए, बड़ी बूंद के आयतन का मान आठ छोटी बूंदों के आयतन के योग के बराबर होगा। इसे हम नोट करेंगे।
अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये जो हमने फार्मूला यूज किया है, इसी फार्मूले में हम वैल्यू को पुट करेंगे, यानी बड़ी बूंद का आयतन ज्ञात करेंगे और छोटी बूंद का आयतन ज्ञात करेंगे। तो बड़ी बूंद का आयतन कैसे ज्ञात करेंगे? देखिए बूंद गोलीय है और गोले का जो आयतन होता है इसका मान होता है चार बटे तीन पाई आर क्यूब. देखिए आर को हम कैपिटल आर लिखेंगे तो यहाँ पर हम आर क्यूब लिख देंगे। और छोटी बूंद का आयतन कितना होगा? तो यहाँ पर हम लिखेंगे आठ गुणे चार बटे तीन पाई स्मॉल आर क्यूब, तो यहाँ पर इस प्रकार से लिख देंगे। अब यहाँ पर कुछ कैंसिल हो रहा है उसे हम काट देंगे। देखिए चार बटे तीन इससे कैंसिल हो गया, पाई से पाई कैंसिल हो गया। अब यहाँ पर हम कैपिटल आर की वैल्यू को ज्ञात करेंगे, तो यहाँ से कैपिटल आर की वैल्यू हो जाएगी, देखिए आठ लिखा हुआ है, यहाँ पर हम टू का क्यूब लिख सकते हैं और यहाँ पर आर क्यूब लिखा है, इसे ऐसे ही हम उतार देंगे। तो यहाँ से कैपिटल आर की वैल्यू हो जाएगी टू आर और इसे हम लिखेंगे समीकरण नंबर एक। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम धारिता को ज्ञात करेंगे, यानी ये जो बूंदें हैं, मान लेंगे कि ये जो बूंदें हैं यह एक संधारित्र की भांति कार्य कर रही हैं। तो अगर संधारित्र की भांति कार्य करेंगे तो इनकी कोई ना कोई धारिता होगी। तो अब हम इनके धारिता के मान को कैलकुलेट करेंगे। अब यहाँ पर देखिए धारिता को हम कैसे कैलकुलेट करेंगे। तो अगर हमारे पास कोई गोलाकार संधारित्र हो, यानी गोलीय संधारित्र हो, जिसकी कुछ ना कुछ त्रिज्या हो, तो चलिए यहाँ पर इसकी हम त्रिज्या मान लेते हैं। तो यहाँ पर इसकी जो त्रिज्या हो जाएगी इसे हम स्मॉल ए से व्यक्त कर देंगे। तो अगर हमारे पास कोई गोलाकार संधारित्र हो तो इसकी धारिता को हम कैसे कैलकुलेट करेंगे? देखिए इसके लिए फार्मूला होता है C is equal to four pi epsilon zero into A, जहां ए क्या है, इसकी त्रिज्या हो जाएगी। तो यहाँ पर ये जो गोलीय बूंद है इस पर भी आवेश है, विभव है, तो यहाँ भी इसकी कोई ना कोई धारिता होगी। तो अब हम इसकी धारिता को कैलकुलेट करेंगे। तो यहाँ पर हम छोटी बूंद की धारिता को कैलकुलेट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए जो छोटी बूंद की धारिता है इसे हम C1 से व्यक्त कर देंगे। तो C1 की वैल्यू कितनी होगी? देखिए यहाँ पर जो C1 की वैल्यू हो जाएगी इसकी वैल्यू होगी four pi epsilon zero into R. तो यहाँ पर ये हो जाएगी छोटी बूंद की धारिता। अब यहाँ पर इसके मात्रक को हम नहीं बोलेंगे वरना प्रश्न हमारा गलत हो जाएगा। तो यहाँ पर हम लिखेंगे फैरड, धारिता का मात्रक फैरड होता है। अब यहाँ पर हम बड़ी बूंद की धारिता को कैलकुलेट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए बड़ी बूंद की धारिता को हम C2 से व्यक्त कर देंगे। तो यहाँ पर इसके लिए फार्मूला क्या होगा, फार्मूला हम यही इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पर लिखेंगे four pi epsilon zero into capital R और यहाँ पर इसके मात्रक को हम नहीं बोलेंगे यानी फैरड लिख देंगे। अब यहाँ पर देखिए यहाँ पर r की वैल्यू को हम समीकरण नंबर एक से पुट भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर r की जगह हम टू आर लिख देंगे तो C2 की वैल्यू चेंज हो जाएगी। तो यहाँ से C2 की वैल्यू हो जाएगी C2 is equal to four pi epsilon zero into two small r और यहाँ पर हम इसके मात्रक फैरड को लिख देंगे। तो इस प्रकार से यहाँ पर C1 की वैल्यू मिल गई और C2 की वैल्यू मिल गई। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम एक कैलकुलेशन और करेंगे और यहाँ पर हम ये ज्ञात करेंगे कि छोटी बूंद पर आवेश कितना है और बड़ी बूंद पर आवेश कितना है। तो यहाँ से जो छोटी बूंद है इस पर जब आवेश हम ज्ञात करेंगे तो इसके आवेश को हम स्मॉल क्यू से व्यक्त कर देंगे ठीक इसी प्रकार से यहाँ पर जो बड़ी बूंद है इसके आवेश को हम कैपिटल Q से व्यक्त कर देंगे। तो यहाँ पर हम ये ज्ञात करेंगे कि छोटी बूंद पर आवेश की वैल्यू क्या होगी। तो यहाँ पर देखिए, छोटी बूंद के आवेश को हमने स्मॉल क्यू से व्यक्त किया है और इसकी वैल्यू को हमें ज्ञात करना है। तो इसे हम कैसे ज्ञात करेंगे? देखिए यहाँ पर फार्मूला लिखा हुआ है Q is equal to C into V और इसी फार्मूले से हम Q की वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे। C क्या है? धारिता है और V यहाँ पर विभव है। तो यहाँ पर इसी फार्मूले में हम सभी मान को पुट कर देंगे। अब यहाँ पर देखिए, छोटी बूंद की धारिता कितनी है? तो इसकी धारिता दी हुई है four pi epsilon zero into R. यहाँ पर इसे हम नोट करेंगे। और यहाँ पर देखिए विभव कितना है, विभव का मान पांच वोल्ट दिया है, तो यहाँ पर हम पांच वोल्ट लिख देंगे। अब यहाँ पर देखिए इसे हम कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ से मान हो जाएगा पांच चौके बीस pi epsilon zero into R. और यहाँ पर किसकी वैल्यू है? Q की वैल्यू है। और Q क्या है? आवेश है, और आवेश का मात्रक कूलाम होता है। तो यहाँ पर इसके मात्रक को हम नहीं भूलेंगे। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम ये ज्ञात करेंगे कि बड़ी बूंद पर आवेश कितना है, यानी हम यहाँ पर कैपिटल Q की वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए बड़ी बूंद पर कितना आवेश होगा। देखिए यहाँ पर ये जो छोटी छोटी बूंदें हैं इन पर जितना आवेश होगा इसी के मान के बराबर यहाँ पर बड़ी बूंद पर आवेश हो जाएगा। तो यहाँ पर कैपिटल Q की वैल्यू हो जाएगी आठ गुणे स्मॉल क्यू। तो यहाँ पर इस वैल्यू को हम इसी समीकरण में पुट कर देंगे। तो यहाँ से कैपिटल Q की वैल्यू हो जाएगी आठ गुणे स्मॉल क्यू, इसका मान कितना है? इसका मान है बीस pi epsilon zero into small R. अब इसी का हम कैलकुलेशन करेंगे तो यहाँ से कैपिटल Q की वैल्यू हो जाएगी 160 pi epsilon zero into small R. और यहाँ पर इसका मात्रक क्या होगा? तो देखिए इसका मात्रक हो जाएगा कूलाम। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमें बड़ी बूंद के लिए विभव की वैल्यू कैलकुलेट हो जाएगी, क्योंकि हमने यहाँ पर धारिता के मान को ज्ञात कर लिया और आवेश के मान को भी ज्ञात कर लिया। तो अब हम यहाँ पर विभव की वैल्यू को कैलकुलेट कर सकते हैं। तो विभव के लिए फार्मूला क्या होगा? फार्मूला हम यहीं से निकालेंगे। देखिए यहाँ से फार्मूला हो जाएगा V is equal to Q upon C, और इसी फार्मूले में हम सभी मान को पुट कर देंगे। तो यहाँ से V की वैल्यू हो जाएगी, देखिए यहाँ पर इसी फार्मूले में हम सभी मान को पुट कर देंगे। तो यहाँ से V की वैल्यू हो जाएगी, Q की वैल्यू कितनी है? इसका मान है 160 pi epsilon zero into small R, और बटे में हम C की वैल्यू लिख देंगे। लेकिन C में हम कौन सा मान लिखेंगे? C1 का नहीं लिखेंगे, C2 का लिखेंगे, क्योंकि यहाँ पर बड़ी बूंद के लिए विभव की वैल्यू को हमें कैलकुलेट करना है। तो यहाँ पर जो C2 की वैल्यू है इसकी वैल्यू है four pi epsilon zero into capital R. अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर कुछ कैंसिल हो रहा होगा तो इसे हम काट देंगे। देखिए यहाँ से पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा, एप्सिलॉन जीरो से एप्सिलॉन जीरो कैंसिल हो जाएगा, और चार से 160 कैंसिल होगा। देखिए यहाँ पे वैल्यू हो जाएगी 40। तो यहाँ से v की वैल्यू हो जाएगी 40 आर बटे कैपिटल आर।
अब यहाँ पर देखिए, कैपिटल आर की वैल्यू को आपने कैसे कैलकुलेट किया था? देखिए यहाँ पर कैपिटल आर क्या है, बड़े गोले की त्रिज्या है और इसकी वैल्यू है टू स्मॉल आर के बराबर। तो यहाँ पर इस मान को भी इसी फार्मूले में हम पुट कर देंगे। तो यहाँ से V की वैल्यू हो जाएगी 40 स्मॉल आर बटे टू स्मॉल आर. अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर फिर से कुछ कैंसिल हो रहा है। देखिए ये आर और ये आर कैंसिल हो जाएगा और दो से 40 कैंसिल होगा, तो यहाँ पे मान 20 प्राप्त होगा। तो यहाँ से V की वैल्यू हो जाएगी 20 वोल्ट। तो इस प्रकार से यहाँ पर जो बड़ा गोला है, बड़ा गोला मतलब बड़ी बूंद जो है, इस पर जो विभव की वैल्यू हो जाएगी, इसकी वैल्यू हो जाएगी 20 वोल्ट। तो इस प्रकार से यहाँ पर हमने बड़े गोले पर विभव के मान को कैलकुलेट कर लिया। अब हम अपने अगले आंकिक प्रश्न को हल करेंगे और यहाँ पर इस प्रश्न में दिया गया है कि 0.1 फैरेड धारिता के संधारित्र को 10 वोल्ट की बैटरी से जोड़ा जाता है। बैटरी को हटाने के बाद इस संधारित्र को एक दूसरे अनावेशित संधारित्र से जोड़ा गया है। यदि दोनों संधारित्रों में आवेश बराबर वितरित होता है तो दोनों संधारित्रों में संचयित ऊर्जा का मान ज्ञात कीजिए। इस ऊर्जा की तुलना पहले संधारित्र की प्रारंभिक अवस्था में संचयित ऊर्जा से भी कीजिए। यानी यहाँ पर हमारे पास एक संधारित्र दिया गया है जिसकी धारिता दी गई है 0.1 फैरेड और इस संधारित्र को हमने एक बैटरी से जोड़ दिया गया है जिस बैटरी का विभव है 10 वोल्ट, यानी यहाँ पर बैटरी का जो विभवांतर है इसका मान है 10 वोल्ट। अब इन दोनों वैल्यूज को हम जोड़ देंगे, नोट कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जब इस संधारित्र को हम बैटरी से जोड़ेंगे तो क्या होगा, तो इस संधारित्र में ऊर्जा इकट्ठी हो जाएगी। तो यहाँ पर इसकी प्रारंभिक ऊर्जा को हम नोट करेंगे, तो प्रारंभिक ऊर्जा को हम यू जीरो से व्यक्त कर देंगे। अब यू जीरो का मान कैसे आएगा, देखिए इसके लिए फार्मूला होता है U is equal to एक बटे दो सी वी स्क्वायर. अब यहाँ पर देखिए, इसी फार्मूले में हम सभी मान को पुट कर देंगे, तो यहाँ से यू जीरो की वैल्यू हो जाएगी एक बटे दो। सी की वैल्यू कितनी है, यहाँ पर दिया गया है 0.1 फैरेड, तो यहाँ पर इसे हम लिख देंगे। V की वैल्यू कितनी है, 10 वोल्ट है, तो यहाँ इसे भी लिख देंगे 10 गुणे दस। इसे हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ से देखिए, यहाँ से दशमलव को एक जीरो से कैंसिल कर देंगे और दो पंचे दस, तो यहाँ से यू जीरो की वैल्यू हो जाएगी U zero is equal to पांच, और पांच हम क्या लिखेंगे, यहाँ पर हमने ऊर्जा के मान को ज्ञात किया है, यानी संधारित्र में कितनी ऊर्जा संचयित हुई है, तो यहाँ पर इसका मात्रक हो जाएगा जूल। अब यहाँ पर देखिए, हम प्रश्न के अगले भाग को हल करेंगे और प्रश्न का अगला भाग यहाँ से शुरू होता है। यानी यहाँ पर कहा जा रहा है कि बैटरी को हटाने के बाद संधारित्र को एक दूसरे अनावेशित संधारित्र से जोड़ा गया है और यह दोनों संधारित्रों में बराबर आवेश को वितरित करता है। अब यहाँ पर देखिए, ये जो संधारित्र है इसका हमने बैटरी से कनेक्शन काट दिया और इसे कनेक्शन काटने के पश्चात यहाँ पर 0.1 वन फैरेड के संधारित्र को हमने दूसरे अनावेशित संधारित्र से जोड़ दिया। यहाँ पर क्या है, अनावेशित संधारित्र में आवेश का मान शून्य है और ये संधारित्र आवेशित है, तो यहाँ पर आवेश की वैल्यू कुछ ना कुछ दी होगी। अब यहाँ पर जोड़ने से क्या इफेक्ट होगा, तो देखिए यहाँ से आवेश वितरित होना शुरू हो जाएंगे और ये आवेश यहाँ से इस अनावेशित संधारित्र में जाना शुरू हो जाएंगे। तो यहाँ पर आवेश का स्थानांतरण तब तक होता रहेगा जब तक दोनों संधारित्र में आवेश का मान समान ना हो जाए। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इन दोनों प्लेटों के बीच में जो विभवांतर होगा इसका मान आधा हो जाएगा, यानी पहले विभवांतर अगर V रहा होगा तो यहाँ पर अब इन दो दोनों को जोड़ने के बाद जो विभवांतर का मान होगा इसका मान आधा हो जाएगा, यानी यहाँ पर V by two हो जाएगा और यहाँ पर ये जो संधारित्र है इसके प्लेटों के बीच जो विभवांतर होगा इसकी वैल्यू भी V by two हो जाएगी। तो यहाँ पर इन दोनों संधारित्रों में संचयित होने वाली ऊर्जा की वैल्यू को हम कैलकुलेट करेंगे, यानी यहाँ पर कितनी ऊर्जा इकट्ठी होगी दोनों संधारित्र के लिए हम ज्ञात करेंगे। तो इस ऊर्जा को हम कैसे कैलकुलेट करेंगे, इसी फार्मूले की सहायता से कैलकुलेट करेंगे। तो यहाँ से U की वैल्यू कितनी होगी, देखिए फार्मूला हम यही यूज करेंगे। तो U के लिए फार्मूला हो जाएगा एक बटे दो C, और V की वैल्यू कितनी होगी, देखिए V का मान V by two हो गया है, जब हम जोड़ देंगे तो यहाँ पर विभवांतर भी बट जाएगा, V by two हो जाएगा। तो यहाँ पर हम लिखेंगे V by two का होल स्क्वायर। अब यहाँ पर इसी टर्म को हम सॉल्व करेंगे। तो यहाँ से देखिए वन अपॉन टू लिखा हुआ है, इसे उतार देंगे, C को ऐसे उतार देंगे और यहाँ से वैल्यू हो जाएगी v square by four. अब यहाँ पर देखिए, यहाँ से u की वैल्यू हो जाएगी u is equal to एक बटे आठ सी वी स्क्वायर। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इसी फार्मूले में हम सभी मान को पुट कर देंगे। तो यहाँ से u की वैल्यू हो जाएगी एक बटे आठ गुणे c की वैल्यू कितनी है, इसका मान है 0.1 फैरेड। देखिए दोनों में धारिताएं समान रहेंगी, दोनों की धारिता का मान रहेगा c। तो c की वैल्यू हो जाएगी 0.1 फैरेड और v की वैल्यू कितनी है, v का मान 10 वोल्ट है, तो यहाँ पर हम 10 गुणे 10 लिख देंगे। अब यहाँ से देखिए कुछ कैंसिल हो रहा है, उसे हम काट देंगे। यहाँ से दशमलव से एक जीरो कैंसिल हो जाएगा और यहाँ से u की वैल्यू हो जाएगी u is equal to, देखिए यहाँ पर हो जाएगा 4 और यहाँ पर वैल्यू हो जाएगी 5। तो यहाँ से u की वैल्यू हो जाएगी पांच बटे चार जूल। तो इस प्रकार से यहाँ पर जो दोनों संधारित्र हैं, इन दोनों संधारित्र में जो संचयित होने वाली ऊर्जा की वैल्यू है, इसकी वैल्यू हो जाएगी u is equal to पांच बटे चार जूल। अब यहाँ पर दोनों संधारित्र में संचयित होने वाली ऊर्जा का मान कितना होगा, तो 2 से हम गुणा कर देंगे। तो यहाँ पर हम ये कैलकुलेट करेंगे कि दोनों संधारित्र में संचयित होने वाली ऊर्जा का मान कितना होगा। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर दोनों संधारित्र के लिए संचयित होने वाली ऊर्जा का मान हो जाएगा U is equal to दो गुणे पांच बटे चार जूल। तो यहाँ से U की वैल्यू हो जाएगी U is equal to two point five joule. तो इस प्रकार से यहाँ पर जो दोनों संधारित्र में संचयित होने वाली ऊर्जा की वैल्यू है, इसे हमने कैलकुलेट कर लिया।
अब यहाँ पर हम प्रश्न के तीसरे पार्ट को हल करेंगे। तीसरा पार्ट क्या है? देखिए, तीसरा पार्ट यहाँ से शुरू हो रहा है और यहाँ पर कहा जा रहा है कि इस ऊर्जा की तुलना पहले संधारित्र की प्रारंभिक अवस्था में संचयित ऊर्जा से भी कीजिए। अब यहाँ पर देखिए, ये जो ऊर्जा आपने कैलकुलेट की है, इस ऊर्जा के मान को यहाँ पर पहले संधारित्र में जो संचयित होने वाली प्रारंभिक ऊर्जा थी U0, इससे हमें तुलना करनी है, यानी दोनों का हमें अनुपात ज्ञात करना है। तो यहाँ पर हम U और U0 के अनुपात को ज्ञात करेंगे। तो U और U0 का अनुपात हम कैसे ज्ञात करेंगे? मान को हम पुट कर देंगे। तो यहाँ पर U की वैल्यू कितनी है? इसका मान है 2.5 जूल, यहाँ पर इसे हम लिख देंगे। और यहाँ पर U0 की वैल्यू हो जाएगी 5 जूल, तो इस वैल्यू को भी हम लिख देंगे। अब यहाँ पर देखिए, इन दोनों का हम अनुपात ज्ञात करेंगे। तो यहाँ पर U और U0 का जो अनुपात होगा, इसका मान हो जाएगा एक बटे दो, यानी यहाँ पर इन दोनों का अनुपात एक बटे दो हो जाएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर हमने इन दोनों की तुलना भी कर ली। तो यहाँ से हमारा ये प्रश्न हल हो गया। अब हम अपने अगले आंकिक प्रश्न को हल करेंगे और यहाँ पर प्रश्न में दिया गया है कि दो माइक्रोफैरेड तथा तीन माइक्रोफैरेड धारिता वाले दो समांतर प्लेट संधारित्रों ए तथा बी को अलग अलग 100 वोल्ट के विभवांतर तक आवेशित किया गया है। अब ए की धन प्लेट को बी की ऋण प्लेट से तथा ए की ऋण प्लेट को बी की धन प्लेट से जोड़ दिया जाता है। प्रत्येक संधारित्र पर अंतिम आवेश ज्ञात कीजिए। यानी यहाँ पर हमारे पास दो संधारित्र हैं ए और बी। यहाँ पर ए की जो धारिता है इसका मान है दो माइक्रोफैरेड और बी की जो धारिता है इसका मान है तीन माइक्रोफैरेड। तो इस वैल्यू को हम नोट कर लेंगे। तो यहाँ पर जो ए की धारिता है इसे हम सी ए से व्यक्त कर देंगे, यानी कैपेसिटेंस ऑफ ए। तो यहाँ पर सी ए की वैल्यू हो जाएगी दो माइक्रोफैरेड। ठीक इसी प्रकार से जो बी संधारित्र है इसकी धारिता हो जाएगी सी बी और इसकी वैल्यू दी गई है थ्री माइक्रोफैरेड। अब यहाँ पर देखिए, हमसे ये कहा जा रहा है कि यहाँ पर इन संधारित्रों को 100 वोल्ट के विभवांतर तक आवेशित किया गया है, तो हम इनके आवेश की वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे। तो आवेश का मान हम कैसे कैलकुलेट करेंगे? देखिए, उसके लिए फार्मूला होता है Q is equal to C into V, और इसी फार्मूले से हम कैलकुलेट करेंगे। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो ए संधारित्र है इसके आवेश को हम कुछ मान लेते हैं। तो यहाँ पर जो इसका आवेश होगा इसे हम क्यू ए से व्यक्त कर देंगे। तो अब हम यहाँ पर क्यू ए की वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे। तो क्यू ए की वैल्यू को हम इसी फार्मूले से कैलकुलेट करेंगे। अब यहाँ पर हम मान को पुट कर देंगे। तो यहाँ पर जो ए संधारित्र है इसके लिए जो धारिता है यानी सी की वैल्यू है इसका मान है दो माइक्रोफैरेड। तो इस वैल्यू को हम लिखेंगे। और इस संधारित्र पर विभवांतर कितना है, देखिए यहाँ पर इनके प्लेटों के बीच जो विभवांतर है इसका मान है 100 वोल्ट। तो यहाँ पर हम 100 वोल्ट लिख देंगे। तो यहाँ से क्यू ए की वैल्यू हो जाएगी 200 माइक्रोकूलाम। तो इस प्रकार से हमारे पास जो ए संधारित्र है इसका जो आवेश हो जाएगा इसका मान हो जाएगा 200 माइक्रोकूलाम। तो इस प्रकार से यहाँ पर जो धन प्लेट है यानी धनावेशित प्लेट है इस पर आवेश हो जाएगा 200 माइक्रोकूलाम और यहाँ पर जो ऋणावेशित प्लेट है इस पर आवेश हो जाएगा माइनस दो सौ माइक्रोकूलाम। देखिए यहाँ पर संधारित्र पर जो आवेश होगा इसका मान हो जाएगा 200 माइक्रोकूलाम, यानी ऐसा नहीं है कि 400 हो जाएगा, 400 नहीं होगा, प्लेटों पर तो आवेश अलग अलग होगा, लेकिन संधारित्र के लिए आवेश का मान हो जाएगा 200 माइक्रोकूलाम। ठीक इसी प्रकार से यहाँ पर हमारे पास बी संधारित्र है, तो इसके लिए भी आवेश कुछ ना कुछ होगा, तो इसकी वैल्यू को भी हम कैलकुलेट करेंगे। तो यहाँ पर जो बी संधारित्र है इसका आवेश हम क्यूबी मान लेते हैं। तो अब हम क्यूबी की वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे, तो इसी फार्मूले का हम इस्तेमाल करेंगे। अब बी संधारित्र की जो धारिता है इसका मान है 3 माइक्रोफैरेड और इसमें हम 100 वोल्ट से गुणा कर देंगे। देखिए दोनों संधारित्रों को 100 वोल्ट के विभवांतर तक आवेशित किया गया है, तो बी संधारित्र के जो दोनों प्लेट हैं इनके बीच में विभवांतर का मान 100 वोल्ट होगा। तो यहां से क्यूबी की वैल्यू हो जाएगी 300 माइक्रोकूलाम। तो इस प्रकार से यहाँ पर क्यूबी का जो ऋणावेशित प्लेट है इस पर आवेश हो जाएगा माइनस तीन सौ माइक्रोकूलाम और धनावेशित प्लेट है इस पर आवेश हो जाएगा प्लस तीन सौ माइक्रोकूलाम। देखिए यहाँ पर संधारित्र पर आवेश 300 माइक्रोकूलाम होगा, लेकिन प्लेटों पर आवेश अलग अलग हो जाएंगे, तीन तीन सौ माइक्रोकूलाम हो जाएंगे। अब यहाँ पर आप इस प्रश्न में देखिए, प्रश्न में ये कहा जा रहा है कि अब ए की धन प्लेट को बी की ऋण प्लेट से तथा ए की ऋण प्लेट को बी की धन प्लेट से जोड़ दिया जाता है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, ए के धन प्लेट को बी की ऋण प्लेट से जोड़ देंगे। तो जब हम जोड़ देंगे तो यहाँ पर क्या होगा, तो यहाँ पर 100 माइक्रोकूलाम का आवेश प्राप्त होगा। देखिए यहाँ पर माइनस तीन सौ माइक्रोकूलाम है और यहाँ पर 200 माइक्रोकूलाम है, तो यहाँ पर जब इस प्लेट को जोड़ देंगे तो यहाँ पर हमें 100 माइक्रोकूलाम का आवेश प्राप्त होगा। इसी प्रकार से ए की ऋण प्लेट को जब बी की धन प्लेट से जोड़ेंगे तो क्या होगा, तो यहाँ भी 100 माइक्रोकूलाम का आवेश प्राप्त होगा। देखिए यहाँ पर 300 है और यहाँ पर माइनस दो सौ है, तो यहाँ पर हमें 100 माइक्रोकूलाम का आवेश प्राप्त होगा। अब यहाँ पर देखिए जोड़ने के पश्चात जो आवेश होगा इसे हम क्यू ए डैश तथा क्यू बी डैश से व्यक्त कर देंगे, यानी जो ए प्लेट होगा इस ए प्लेट पर जो आवेश होगा इसे हम क्यू ए डैश लिख देंगे और बी प्लेट पर जो आवेश होगा इसे हम क्यू बी डैश से व्यक्त कर देंगे। तो यहाँ पर इनका टोटल चार्ज कितना हो जाएगा, देखिए जो कुल आवेश का मान होगा इसका मान हो जाएगा 100 माइक्रोकूलाम। देखिए यहाँ पर 100 माइक्रोकूलाम क्यों हुआ, क्योंकि पहले हमने क्या किया था, हर प्लेट पर 200 माइक्रोकूलाम का आवेश था, लेकिन जो संधारित्र का कुल आवेश था इसका मान था 200 माइक्रोकूलाम। तो जोड़ने के पश्चात यहाँ पर भी जो संधारित्र निर्मित होगा इसका जो आवेश होगा इसका मान हो जाएगा 100 माइक्रोकूलाम और इसे लिखेंगे हम समीकरण नंबर 1। अब यहाँ पर देखिए हमें एक फार्मूला मालूम है कि जो आवेश होता है वह धारिता के समानुपाती होता है, यानी क्यू सी के समानुपाती होता है। और यह कब समानुपाती होता है, जब यहाँ पर विभवांतर का मान समान हो, यानी विभवांतर की वैल्यू अगर समान हो तो क्यू का मान सी के समानुपाती होगा।
अब यहाँ पर देखिए, यहाँ भी इस कंडीशन में भी विभवांतर का मान समान है। देखिए यहाँ पर पहले संधारित्र के लिए जो विभवांतर है इसका मान है 100 वोल्ट और जो दूसरा संधारित्र है इसके लिए भी विभवांतर का मान है 100 वोल्ट। तो विभवांतर की वैल्यू दोनों परिस्थितियों में समान है। तो यहाँ पर भी इस फार्मूले को हम अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए जोड़ने के पश्चात यहाँ पर आवेश कितना है, क्यू ए डैश है। तो यहाँ पर हम ये लिख सकते हैं कि जो क्यू ए डैश है इसकी वैल्यू सी ए के समानुपाती हो जाएगी, यानी Q A dash C A के समानुपाती हो जाएगी। ठीक इसी प्रकार से यहाँ पर जो क्यू बी डैश होगी इसकी वैल्यू भी सी बी के समानुपाती हो जाएगी। अब यहाँ पर इसे हम लिखेंगे समीकरण दो और इसे हम लिखेंगे समीकरण तीन। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम समीकरण दो में समीकरण तीन से हम भाग दे देंगे तो हमें मान प्राप्त हो जाएगा। तो यहाँ से हमें वैल्यू प्राप्त हो जाएगी Q A dash upon Q B dash is equal to C A upon C B. देखिए यहाँ पर जब हम भाग देंगे तो भाग कैसे देंगे, यहाँ पर कुछ ना कुछ नियतांक प्राप्त होगा तो नियतांक समान होगा और नियतांक की वैल्यू कैंसिल हो जाएगी। तो यहाँ से मान प्राप्त हो जाएगा Q A dash upon Q B dash is equal to C A upon C B. अब यहाँ पर हम मान को पुट कर देंगे। तो यहाँ से देखिए, यहाँ पर जब हम मान पुट करेंगे तो यहाँ से हमें Q A dash upon Q B dash की वैल्यू मिल जाएगी। देखिए सी ए की वैल्यू कितनी है, इसकी वैल्यू है टू माइक्रोफैरेड, तो यहाँ पर हम इस वैल्यू को लिख देंगे और सी बी डैश की वैल्यू है थ्री माइक्रोफैरेड, इसे भी हम यहाँ पर लिख देंगे। अब यहाँ पर कुछ कैंसिल हो रहा है, देखिए यहाँ से माइक्रोफैरेड और माइक्रोफैरेड कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ से Q A dash upon Q B dash की वैल्यू हो जाएगी दो बटे तीन। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम किसी एक की वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ से क्यू ए डैश की वैल्यू हो जाएगी दो बटे तीन इंटू क्यू बी डैश। अब इसे हम लिखेंगे समीकरण नंबर पांच। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम क्यू ए डैश की वैल्यू को समीकरण एक में पुट कर देंगे तो यहाँ से हमें क्यू बी डैश की वैल्यू मिल जाएगी। तो चलिए इस मान को हम पुट करते हैं। तो यहाँ से हम मान लिखेंगे दो बटे तीन Q B dash plus Q B dash is equal to hundred microcoulomb और इसी को हम सॉल्व करेंगे। तो यहाँ से जब इस समीकरण को हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ से हमें मान प्राप्त होगा, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है दो बटे तीन Q B dash plus Q B dash, तो यहाँ से हमें मान प्राप्त होगा पांच क्यू बी डैश बटे तीन is equal to hundred microcoulomb. अब यहाँ पर कुछ कैंसिल हो रहा होगा, देखिए यहाँ पर पांच से हंड्रेड कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ से मान कितना प्राप्त होगा, देखिए यहाँ से मान प्राप्त हो जाएगा बीस पच्चीस सौ यानी बीस माइक्रोकूलाम। तो यहाँ से क्यू बी डैश की वैल्यू हो जाएगी, देखिए यहाँ पर तीन से बीस में गुणा हो जाएगा तो इसकी वैल्यू हो जाएगी साठ माइक्रोकूलाम। तो यहाँ पर जोड़ने के पश्चात जो क्यू बी डैश की वैल्यू हो जाएगी, इसकी वैल्यू हो जाएगी साठ माइक्रोकूलाम। अब यहाँ पर हम क्यू ए डैश की वैल्यू को भी कैलकुलेट कर सकते हैं। तो इसे कैसे करेंगे, इसे हम समीकरण एक से करेंगे। देखिए यहाँ पर क्यू बी डैश की वैल्यू हो जाएगी साठ माइक्रोकूलाम, इसे यहाँ पर हम पुट कर देंगे। तो यहाँ से क्यू ए डैश प्लस साठ microcoulomb is equal to hundred microcoulomb हो जाएगा।
तो यहाँ से क्यू ए डैश की वैल्यू हो जाएगी Q A dash is equal to forty microcoulomb. तो यहाँ पर क्या कह रहा है, देखिए प्रत्येक संधारित्र पर अंतिम आवेश ज्ञात कीजिए। तो यानी यहाँ पर जोड़ने के पश्चात जो प्रत्येक संधारित्र होगा इस पर जो अंतिम आवेश होगी इसकी वैल्यू हो जाएगी 60 माइक्रोकूलाम और 40 माइक्रोकूलाम। 60 किस पर होगा? तो देखिए जो बी संधारित्र है जोड़ने के पश्चात जो इस पर आवेश होगा इसकी वैल्यू हो जाएगी 60 माइक्रोकूलाम और जो ए संधारित्र है जोड़ने के पश्चात जो इस पर आवेश होगा इसकी वैल्यू हो जाएगी 40 माइक्रोकूलाम। अब हम अपने अगले आंकिक प्रश्न को हल करेंगे और यहाँ पर दिया गया है कि एक समांतर प्लेट संधारित्र की प्लेटों के बीच की दूरी एक सेंटीमीटर तथा प्रत्येक प्लेट का क्षेत्रफल 100 सेंटीमीटर स्क्वायर दिया गया है। इसकी प्लेटों के बीच के स्थान को 0.5 सेंटीमीटर मोटी पैराफीन की एक पट्टी तथा 0.5 सेंटीमीटर मोटी कांच की एक पट्टी से भर देते हैं। यदि इसे 300 वोल्ट की बैटरी से आवेशित करें तो पैराफीन तथा कांच की प्लेटों में विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात कीजिए। अब यहाँ पर क्या कहा जा रहा है, हमारे पास एक समांतर प्लेट संधारित्र है और इन संधारित्र के प्लेटों के बीच की दूरी एक सेंटीमीटर है। तो यहाँ पर इस दूरी को हम नोट कर लेंगे। तो ये हो गया पहला प्लेट और ये हो गया दूसरा प्लेट। इन दोनों प्लेटों के बीच की जो दूरी है इसका मान है एक सेंटीमीटर। अब यहाँ पर देखिए हमसे ये कहा जा रहा है कि प्लेटों के बीच में दो माध्यम है। यहाँ पर जो पहला माध्यम है यह पैराफीन है और इसकी दूरी कितनी है, देखिए यहाँ पर पहले प्लेट से लेकर के और ये जो माध्यम भरा हुआ है यह 0.5 सेंटीमीटर तक भरा हुआ है। तो यहाँ पर ये जो पैराफीन है इसके लिए माध्यम का परावैद्युतांक दिया हुआ है K1 और K1 की वैल्यू यहाँ पर दो दी गई है। ठीक इसी प्रकार से यहाँ पर आधी दूरी से दूसरे प्लेट की दूरी जो दूरी है इसका मान है 0.5 सेंटीमीटर और यहाँ पर कुछ दूसरा भरा गया है। यहाँ पर क्या है, देखिए यहाँ पर कांच भरा गया है और यहाँ पर कांच के लिए जो माध्यम का परावैद्युतांक है इसे के, के टू से व्यक्त कर देंगे और इसकी वैल्यू 6 दी गई है। अब यहाँ पर देखिए यहाँ पर हमसे ये कहा जा रहा है कि यदि इसे 300 वोल्ट बैटरी से आवेशित करें तो पैराफीन तथा कांच की प्लेटों में विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात कीजिए। तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता हम बाद में ज्ञात करेंगे। सबसे पहले हम ये ज्ञात करेंगे कि संधारित्र की धारिता क्या होगी। तो यहाँ पर देखिए धारिता को ज्ञात करने के लिए हमारे पास फार्मूला होता है C is equal to K epsilon zero A upon D। यहाँ पर K क्या है, देखिए K यहाँ पर माध्यम का परावैद्युतांक है, यानी यहाँ पर अगर संधारित्र के प्लेटों के बीच में कोई डाई इलेक्ट्रिक भरा हो तो उसका जो परावैद्युतांक होगा उसको हमने K से दर्शा दिया है। एप्सिलॉन जीरो क्या है, देखिए एप्सिलॉन जीरो है निर्वात की विद्युतशीलता, A यहाँ पर प्लेट का क्षेत्रफल है यानी संधारित्र की जो प्लेटें हैं उनका क्षेत्रफल है, और D यहाँ पर प्लेटों के बीच की दूरी है, यानी यहाँ पर अगर संधारित्र के प्लेटों के बीच में कोई माध्यम हो तो इसी फार्मूले की सहायता से हम धारिता की वैल्यू को कैलकुलेट करते हैं। अब यहाँ पर देखिए हमारे पास जो संधारित्र है इनके बीच में दो माध्यम भरा हुआ है तो दो माध्यम भरा हुआ है तो यहाँ जो कॉम्बिनेशन निर्मित हुआ है या यहाँ पर जो युक्ति निर्मित हुई है, यह युक्ति किस प्रकार से कार्य कर रही है? तो देखिए यहाँ पर जो युक्ति निर्मित हुई है, यह यहाँ पर दो श्रेणी क्रम में जुड़े हुए संधारित्र की भांति कार्य कर रही है। देखिए संधारित्र तो एक ही है, लेकिन इनके बीच में दो माध्यम भरा हुआ है, इसके कारण यह युक्ति दो श्रेणी क्रम में जुड़े हुए संधारित्र की भांति कार्य कर रही है। तो यहाँ पर हम C1 और C2 की वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे। तो जब हम C1 की वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे तो इसकी वैल्यू हो जाएगी K1 epsilon zero A upon D, और इसे लिखेंगे समीकरण नंबर एक। और इसी प्रकार से हम C2 की वैल्यू को भी निकालेंगे। C2 का मान हो जाएगा K2 epsilon zero A upon D. अब आपके मन में प्रश्न आ रहा होगा कि यहाँ पर एप्सिलॉन जीरो के मान को हमने क्यों नहीं परिवर्तित किया, या ए की वैल्यू को क्यों नहीं परिवर्तित किया, या डी के मान को क्यों नहीं परिवर्तित किया। तो डी का मान समान रहेगा। देखिए यहाँ पर आधी दूरी से यहाँ पहले प्लेट तक जो माध्यम है यह K1 है, और आधी दूरी से दूसरे प्लेट तक जो माध्यम है वह K2 है, कांच है। तो डी भी समान है, यहाँ पर ए भी समान रहेगा क्योंकि प्लेटों का जो क्षेत्रफल है समान रहेगा, और एप्सिलॉन जीरो यानी निर्वात की विद्युतशीलता की वैल्यू भी समान रहेगी। सिर्फ बदलेगा यहाँ पर K1 और K2 की वैल्यू। क्यों बदलेगा? क्योंकि माध्यम यहाँ पर अलग अलग है। देखिए ये जो माध्यम है यह पैराफिन है और ये जो माध्यम है यह कांच है, तो यहाँ पर K1 और K2 की वैल्यू परिवर्तित हो जाएगी और इसे हम लिखेंगे समीकरण नंबर दो। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम समीकरण एक में समीकरण दो से भाग दे देंगे। तो जब यहाँ पर हम भाग देंगे तो बाएं पक्ष का बाएं पक्ष में भाग देंगे और दाहिने पक्ष का दाहिने पक्ष में भाग देंगे। तो यहाँ से मान प्राप्त हो जाएगा C one upon C two is equal to K one epsilon zero A upon D, और यहाँ पर हो जाएगा K two epsilon zero A upon D. अब यहाँ से कुछ कैंसिल हो रहा है, देखिए यहाँ से epsilon zero A upon D और epsilon zero A upon D cancel हो जाएगा। तो यहाँ से हमें C one upon C two का अनुपात प्राप्त हो जाएगा और ये जो अनुपात होगा इसकी वैल्यू हो जाएगी C one upon C two is equal to K one upon K two, और इसे हम लिखेंगे समीकरण नंबर तीन। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो हमें समीकरण तीन प्राप्त हुआ है इसमें हम K1 और K2 की वैल्यू को पुट कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए C1 one upon C two की एक नई वैल्यू मिल जाएगी। K1 का मान क्या है, देखिए K1 का मान दो दिया हुआ है, तो यहाँ पर हम लिख देंगे दो बटे छः। देखिए K2 की वैल्यू छः दी गई है तो यहाँ पर इसे हम उतार देंगे। अब यहाँ पर दो से छः को कैंसिल कर देंगे तो यहाँ पर मान तीन हो जाएगा। तो यहाँ से C1 one upon C two की वैल्यू हो जाएगी एक बटे तीन। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमारे पास संधारित्र से संबंधित एक फार्मूला मालूम है और फार्मूला क्या होता है, इसकी वैल्यू होती है Q is equal to C into V। अब यहाँ पर देखिए, इसी फार्मूले को हम प्रत्येक संधारित्र के लिए अप्लाई कर देंगे, यानी C1 के लिए भी अप्लाई करेंगे और C2 के लिए भी अप्लाई करेंगे। तो यहाँ से इस फार्मूले की वैल्यू C1 के लिए क्या होगी, देखिए C1 के लिए वैल्यू हो जाएगी C1 is equal to Q upon V one. देखिए यहाँ पर हमें अगर C की वैल्यू ज्ञात करनी हो तो C की वैल्यू हो जाएगी Q upon V, तो यहाँ से C1 की वैल्यू हो जाएगी Q upon V one.
अब आपके मन में प्रश्न आ रहा होगा कि हमने Q की वैल्यू को चेंज क्यों नहीं किया है। तो यहाँ पर देखिए, जो हमने संधारित्र लिया है यह एक ही संधारित्र है, बस यह कार्य सिर्फ दो संधारित्र की भांति कर रहा है। तो यहाँ पर आवेश नहीं परिवर्तित होंगे, परिवर्तित यहाँ पर सिर्फ धारिता और विभव होंगे। तो C1 की वैल्यू हो जाएगी C1 is equal to Q upon V one. इसी प्रकार से हम यहाँ पर लिख सकते हैं C2 is equal to Q upon V two. अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर Q upon V one into Q upon V two, इस वैल्यू को हम इस समीकरण में पुट कर देंगे। तो यहाँ से हमें C1 और C2 की एक नई वैल्यू मिल जाएगी। तो यहाँ से C1 upon C two की वैल्यू हो जाएगी C1 upon C two is equal to, यहाँ पर देखिए C1 की वैल्यू कितनी है, Q upon we one है, और C2 की वैल्यू है Q upon we to. अब यहाँ पर देखिए कुछ कैंसिल हो रहा है, देखिए यहाँ से Q और ये Q cancel हो जाएगा। तो यहाँ से C1 upon C two की वैल्यू हो जाएगी V2 upon V one. अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमारे पास वैद्युत क्षेत्र और वैद्युत विभव इन दोनों में संबंध ज्ञात है और इसी संबंध को हम इस संधारित्र के लिए अप्लाई कर देंगे। तो यहाँ पर जब इस संधारित्र के लिए हम संबंध को अप्लाई करेंगे तो कैसे करेंगे, देखिए यहाँ पर वैद्युत विभव और वैद्युत क्षेत्र इन दोनों में संबंध होता है V is equal to E into D. तो यहाँ पर इसी संबंध को हम यहाँ पर अप्लाई कर देंगे। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हर एक विभवांतर के लिए संबंध अलग अलग होगा, यानी V1 के लिए अलग होगा, V2 के लिए अलग होगा। तो यहाँ से अगर हम V1 की वैल्यू लिखेंगे तो इसके लिए हो जाएगा E1D। इसी प्रकार से अगर हम V2 के लिए लिखेंगे तो V2 के लिए हो जाएगा E2D। अब यहाँ पर ये जो मान प्राप्त हुआ है इसी मान को हम इसी समीकरण में पुट कर देंगे। तो यहाँ से C1 और C2 की वैल्यू चेंज हो जाएगी। तो यहाँ से C1 upon C two की वैल्यू हो जाएगी, देखिए V2 लिखा हुआ है और V2 की वैल्यू है E2D और यहाँ पर V1 लिखा हुआ है, V1 की वैल्यू है E1D, तो यहाँ पर हम E1D लिख देंगे। अब यहाँ पर कुछ कैंसिल हो रहा है, देखिए यहाँ से D और ये D cancel हो जाएगा। तो यहाँ से C1 upon C two की वैल्यू हो जाएगी E2 upon E one. अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम C1 upon C two की वैल्यू को पुट कर देंगे। तो यहाँ से C1 upon C two की जगह पर लिख देंगे एक बटे तीन और यहाँ पर हम लिख देंगे E2 upon E one. अब यहाँ से हम E1 की वैल्यू को कैलकुलेट कर सकते हैं। देखिए यहाँ से E1 की वैल्यू हो जाएगी E1 is equal to three E two. तो इस प्रकार से यहाँ पर हमें E1 की वैल्यू मिल गई और इसे हम लिख देंगे समीकरण नंबर तीन। अब यहाँ पर आप इस प्रश्न में देखिए, इसमें क्या पूछा जा रहा है। देखिए यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि यदि इसे 300 वोल्ट की बैटरी से आवेशित करें तो पैराफीन तथा कांच की प्लेटों में विद्युत क्षेत्र की तीव्रता को ज्ञात कीजिए। यानी यहाँ पर हमारे पास जो संधारित्र दिया गया है, इस संधारित्र की दोनों प्लेटों के बीच में जो विभवांतर है इसका मान 300 वोल्ट दिया गया है। तो यहाँ पर इनके प्लेटों के बीच में विभवांतर का मान 300 वोल्ट हो जाएगा।
अब हर प्लेट पर विभवांतर का मान अलग अलग है तो यहाँ पर हम क्या लिख सकते हैं? देखिए यहाँ पर हम प्रश्न के अनुसार यही लिख सकते हैं कि जो V1 प्लस we की वैल्यू है, इसका मान है 300 वोल्ट। देखिए यहाँ पर हमने V1 और V2 की वैल्यू को क्यों लिखा है? क्योंकि हर एक संधारित्र पर विभवांतर का मान अलग अलग है अलग अलग वोल्टेज का विभवांतर है। यहाँ पर और इन प्लेटों के बीच में जो विभवांतर है, इसका मान 300 वोल्ट है। तो यहाँ पर V1 और V2 की जो वैल्यू हो जाएगी, इसकी वैल्यू हो जाएगी 300 वोल्ट। अब यहाँ पर V1 और V2 की वैल्यू को इसी समीकरण से पुट कर देंगे तो यहाँ से मान परिवर्तित हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ से वैल्यू हो जाएगी E1D plus E2D is equal to 300 volt. तो इस प्रकार से यहाँ पर इस वैल्यू को भी हम पुट कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर अभी हमने E1 की वैल्यू को कैलकुलेट किया है और E1 की वैल्यू है 3E2। तो यहाँ से हम 3E2 की वैल्यू को इसी समीकरण में पुट कर देंगे तो यहाँ से हमारा मान परिवर्तित हो जाएगा और यहाँ से वैल्यू हो जाएगी 3E2D plus E2D is equal to 300 volt. तो यहाँ से हम इस मान को कुछ इस प्रकार से लिख देंगे। अब यहाँ पर देखिए 3E2D plus E2D, यहाँ से वैल्यू हो जाएगी 4E2D और इसकी वैल्यू 300 वोल्ट के बराबर हो जाएगी। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम सभी मान को पुट कर देंगे तो यहाँ से हमें d की वैल्यू को पुट करना है और d की वैल्यू यहाँ पर दी गई है 0.5 सेंटीमीटर। तो यहाँ पर इस मान को हम पुट कर देंगे तो यहाँ से E2 की वैल्यू हो जाएगी E2 is equal to तीन सौ बटे चार गुणे 0.5 गुणे दस की घात माइनस दो। देखिए दस की घात माइनस दो हमने क्यों लिखा है, क्योंकि यहाँ पर जो दूरी दी गई है d की, यह दूरी सेंटीमीटर में दी गई है, इसे हमें मीटर में परिवर्तित करना पड़ेगा। तो मीटर में परिवर्तित करने के लिए हम 100 से भाग देंगे या 10 की घात माइनस दो से गुणा कर देंगे। तो यहाँ से देखिए E2 की वैल्यू हो जाएगी तीन सौ बटे चार गुणे zero point five into ten raise power minus two. और यहाँ पर मात्रक क्या लिखेंगे, तो देखिए यहाँ जो मात्रक लिखेंगे उसका मान हो जाएगा वोल्ट प्रति मीटर। यहाँ से हम मात्रक को चेंज कर देंगे। देखिए यहाँ से d को जब हम भाग देंगे तो d यहाँ पर दूरी है और यहाँ से मात्रक हो जाएगा वोल्ट प्रति मीटर और ये क्या हो जाएगी E2 की वैल्यू, यानी विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की वैल्यू। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जब इस टर्म को हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ से हमें E2 की वैल्यू मिल जाएगी E2 is equal to एक दशमलव पांच गुणे दस की घात चार। और यहाँ पर मात्रक क्या होगा, देखिए मात्रक यहाँ पर हम नहीं भूलेंगे और इसका जो मात्रक होगा इसका मात्रक हो जाएगा वोल्ट प्रति मीटर। तो इस प्रकार से यहाँ पर हमने E2 की वैल्यू को कैलकुलेट कर लिया। अब यहाँ पर हम E1 की वैल्यू को भी कैलकुलेट कर सकते हैं। तो E1 की वैल्यू क्या होगी, देखिए इसके लिए यहाँ पर ऑलरेडी फार्मूला दिया हुआ है E1 is equal to three E two. तो E2 में हम तीन से गुणा कर देंगे और E2 की वैल्यू दिया हुआ है एक दशमलव पांच गुणे दस की घात चार।
तो यहाँ पर देखिए, यहाँ से E1 की वैल्यू हो जाएगी, देखिए यहाँ पर एक दशमलव पाँच दिया हुआ है और इसमें हम तीन से गुणा करेंगे। तो जब हम तीन से गुणा करेंगे तो यहाँ पे मान प्राप्त हो जाएगा चार दशमलव पांच गुणे दस की घात चार, और मात्रक क्या होगा, इसका मात्रक हो जाएगा वोल्ट प्रति मीटर। तो इस प्रकार से यहाँ से हमने क्या कैलकुलेट किया, देखिए यहाँ पर हमने ये कैलकुलेट किया कि पैराफिन तथा कांच की प्लेटों में विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करें। यहाँ पर E1 और E2 की वैल्यू को हमने कैलकुलेट कर लिया।